Uttarakhandi विरासत चैनल आप सभी का स्वागत करता है। आज Uttarakhandi विरासत चैनल आपके लिए लेकर आ रहा है उत्तराखंड राज्य की एक ज्वलंत समस्या, रोजगार। सभी सुनने वाले साथियों से मेरा पहले निवेदन है कि आप Uttarakhandi विरासत चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को सिर्फ लाइक ना करें, शेयर करें और आगे इतना बढ़ाएं कि यह जो है हमारी विधानसभा तक जाए और हम युवाओं की बात सुनी जाए। साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, उत्तराखंड वर्तमान में रोजगार और पलायन की समस्या के लिए जूझ रहा है। वर्तमान में उत्तराखंड के गांव के गांव खाली हो चुके हैं, लोग वहां पर रहने को तैयार नहीं हैं। कारण लोगों की सिर्फ एक मांग है कि हमें सर्वप्रथम रोजगार चाहिए। रोजगार के साथ में स्वास्थ्य और शिक्षा की भी आवश्यकता है, परंतु शिक्षा और स्वास्थ्य तो स्वयं ही चले आएंगे अगर उत्तराखंड में रोजगार मिलेगा। आखिर रोजगार कहाँ से मिलेगा? अभी परसों 21 तारीख को उत्तराखंड में एलटी भर्ती परीक्षा का एक पेपर था, जिसमें हमने देखा कि युवाओं की भीड़ प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और जो वैकेंसी निकलती है उनमें किसी विषय में 4, किसी में 8 और किसी में 25-30, 50 से अधिक वैकेंसी किसी भी विषय में या किसी भी क्षेत्र में नहीं निकलती हैं। अब आप ही बताइए कि आखिर युवा क्या करेगा? वो पलायन नहीं करेगा तो आखिर वह कहाँ जाएगा? उसे अपना घर चलाना है, अपने बच्चों को उचित शिक्षा देनी है और स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है। आपको एक महत्वपूर्ण विषय की ओर ले जाऊंगा। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य की सरकार कहती है कि संस्कृत उत्तराखंड राज्य की द्वितीय राजभाषा है, परंतु मित्रों, बड़े दुख की बात है कि सब सर्वाधिक जो वैकेंसी निकली थी उसमें संस्कृत अंतिम स्थान पर थी। गढ़वाल मंडल में 4 पोस्ट और उत्तराखंड उत्तराखंड के कुमाऊं मंडल में सिर्फ 8 पोस्ट निकली थी। अब आप बताइए, संस्कृत के इतने हजारों छात्र हैं, क्या सिर्फ 4 पोस्ट और 8 पोस्ट से उनका भला हो जाएगा? क्या उनको रोजगार प्राप्त हो जाएगा? मैं सरकार से एक निवेदन करना चाहता हूं कि अगर वो आप उत्तराखंड राज्य का पलायन रोकना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हर छः महीने या दस महीने या बारह महीनों में आप पोस्ट निकालें। आप दो तीन साल का विराम लीजिए बीच में, परंतु जब भी आप पोस्ट निकालें, इतनी संख्या में निकालें कि युवा अपनी मेहनत का फल प्राप्त कर सके। क्योंकि चार पोस्ट में मुझे नहीं लगता है कि कितने भी ऊंचे कंपटीशन करने वाला व्यक्ति क्यों ना हो, उसको भी रोजगार मिलना शायद असंभव है। जहां गढ़वाल मंडल के सात जिले हैं, वहां पर गिन करके चार पोस्ट आपने निकाली हैं। अब आप ही बताइए, क्या एक जनपद से एक व्यक्ति भी लायक नहीं है उस पोस्ट के लिए? आखिर सिर्फ चार। और ये सिर्फ संस्कृत की बात नहीं है, अन्य विषयों की भी बात है। इसीलिए उत्तराखंड में अगर आप औसतन इस समय रोजगार का किस क्षेत्र में कितने लोग कार्य करते हैं, तो सर्वाधिक आपको दो ही लोगों में, दो ही क्षेत्रों में लोग दिखेंगे। या तो लोग पंडिताई की ओर चले गए हैं या फिर लोग होटल के क्षेत्र में चले गए हैं। न इस पंडिताई क्षेत्र में उत्तराखंड सरकार का कोई योगदान है और न ही होटलों के फील्ड में उत्तराखंड सरकार का कोई योगदान है। उत्तराखंड के युवा दसवीं और बारहवीं पास करके शहरों की ओर चले जा रहे हैं और होटलों में अपने लिए रोजगार तलाश रहे हैं। उसी प्रकार से पंडिताई का फील्ड भी बन चुका है। जितने लोग हैं वो शहरों की ओर ही आते हैं और यहीं पर अपना पंडिताई के द्वारा अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। अन्य फील्ड की भी यही व्यवस्था है। कोई ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा रोजगार किसी अन्य क्षेत्र में मिल गया हो। सरकार को जागना होगा। उत्तराखंड में पर्यटन एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर सरकार चाहे तो काफ़ी कुछ आगे बढ़ा सकती है, परंतु साथियों आज 18 से 19 साल होने वाले हैं उत्तराखंड राज्य को बने हुए, परंतु पर्यटन की स्थिति जहां की वहां टिकी हुई है। अगर रोजगार आएंगे, सरकारें अगर नहीं जागेंगी तो स्थिति और भी भयावह होने वाली है। अभी तीन चार दिन पहले के अखबार में मैं देख रहा था कि पौड़ी गांव का एक ऐसा परिवार था जहां एक व्यक्ति निवास करता था और अंततः उसने भी पलायन कर दिया। आखिर कब तक ये पलायन चलता रहेगा? हमारी सरकारें क्यों नहीं जागती हैं? क्यों नहीं प्रयास किया जाता है रोजगार के क्षेत्र में? मैं ये नहीं कहता कि यह गलती सिर्फ वर्तमान सरकार की है, यह गलती उत्तराखंड राज्य के बनने के बाद से चली आ रही है। क्यों हमारा पड़ोसी राज्य हिमाचल, वहाँ के अधिकांशतः लोग क्यों हिमाचल में ही रहते हैं? वहाँ के लोगों में पलायन क्यों नहीं होता? आप देखोगे पर्यटन के क्षेत्र में भारत में हिमाचल का अपना एक प्रमुख स्थान है। वहाँ पर लोगों को रोजगार आसानी से मिल जाता है और लोग अपने घरों में रह करके ही रोजगार प्राप्त करते हैं। मैं बात करूं शहरों की, शहरों की कितनी भयावह स्थिति में हमें रहना पड़ता है। न लोगों के अपने घर हैं, किराए का मकान होता है, कभी किराएदार की डांट सुननी होती, कभी किसी तरह किसी न किसी प्रकार से हमें प्रताड़ना झेलनी पड़ती है। अगर हमारे अपने घर के आसपास या अपने राज्य में हमें रोजगार मिल जाए तो कौन व्यक्ति है जो अपने घर से या अपने गांव से दूर जाना चाहे? फिर पलायन कहाँ होगा? पलायन की तो कोई स्थिति आएगी ही नहीं। सरकार ने आजकल उत्तराखंड के प्रत्येक स्कूल में सिर्फ अध्यापकों के ऊपर जोर देना प्रारंभ कर रखा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि सरकार को बदलाव की स्थिति नहीं करनी चाहिए, पर साथियों मैं आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि क्या इसके लिए सिर्फ शिक्षक ही जिम्मेदार हैं? क्या सिर्फ शिक्षक ही छात्रों को ऐसी कोई घुट्टी बना लेगा जिससे कि छात्रों का कल्याण हो जाएगा? नहीं, ये कदापि नहीं हो सकता। जब तक अभिभावक नहीं जागेंगे, जब तक विद्यालय का जो समस्त व्यवहार है वो नहीं जागेगा, जब तक सरकारें शिक्षा को आधुनिकता से नहीं जोड़ेंगी, आखिर वहाँ पर किस प्रकार शिक्षा की व्यवस्था सुधर पाएगी? सरकारें चाहती हैं कि सारे लोग अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में पढ़ाएं, उनको किसी शहर की ओर न ले जाएं, परंतु आप उस आधुनिकता से विद्यालयों को क्यों नहीं जोड़ रहे हैं? आधुनिकता का अर्थ मेरा यह नहीं है कि आप सिर्फ अंग्रेजी या अन्य माध्यम, जो वर्तमान तकनीकी है जैसे कंप्यूटर हो गया, शिक्षण की जो अन्य तकनीकियां हैं, उन सुविधाओं को आप विद्यालयों में दें। ये कोई माध्यम नहीं है कि आप सिर्फ अंग्रेजी माध्यम से बच्चों को पढ़ाएं तो बच्चों का विकास संभव है, क्योंकि अंग्रेजी तो एक भाषा मात्र है। क्योंकि विदेशों में जिनकी मातृभाषा अंग्रेजी है वहाँ पर हर वर्ग का व्यक्ति ही अंग्रेजी बोलता है। हिंदी से भी विकास संभव है। अंग्रेजी या कोई अन्य भाषा सीखने में आप छः महीने से साल भर में प्रवीण हो सकते हैं। तो साथियों, हमें आज इस विषय पर चिंतन करना होगा कि आखिर यह पलायन और रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा, इसके लिए सरकार हमारी मदद क्यों नहीं करती है? जो भी योजनाएं आती हैं वो देहरादून या उसी के आसपास तक क्यों समाप्त हो जाती हैं? हमारी जनता ने मांग की थी कि गैरसैंण को राजधानी बनाया जाए, परंतु सरकार इस बारे में भी पिछले 17-18 सालों से बिल्कुल भी सीरियस नहीं है। अगर गैरसैंण अब तक राजधानी बन गई होती तो उत्तराखंड की यह स्थिति कब की समाप्त हो चुकी होती, क्योंकि पहाड़ों का विकास उससे संभव होना ही था। हिमाचल और जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे तो वहाँ की राजधानी पहाड़ों में ही बनी हुई है। जब राज्य ही पहाड़ी है तो राजधानी शहरी कैसे हो सकती है? अगर आप इस प्रकार की व्यवस्था नहीं रख सकते हैं तो शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन व्यवस्था तो अवश्य बना सकते हैं, परंतु सरकार शायद इस बारे में भी सीरियस बिल्कुल नहीं है। हमारे पहाड़ों की स्थिति सिर्फ डैम बनने के लिए सीमित हो चुकी है। जहां देखो वहां जगह जगह पर डैम बनाए जा रहे हैं। वो जो डैम बने हुए हैं उनमें उत्तराखंड के किसी व्यक्ति को रोजगार प्राप्त नहीं है। वे बाहरी कंपनियां हैं, आती हैं, वहां का दोहन करके चली जाती हैं। एक समय था जब पहाड़ के जंगल काटे गए, आज वहां के पानी के साथ छेड़छाड़ हो रही है। हो डैम बने, मना नहीं है, परंतु उस सीमा तक बने जिससे कि उत्तराखंड को नुकसान न हो, क्योंकि शायद आप लोग जानते हैं 2013 की केदारनाथ आपदा, उत्तरकाशी आपदा से आप सभी लोग परिचित हैं। अगर इसी प्रकार उत्तराखंड राज्य के साथ खिलवाड़ किया जाता रहा तो वह समय दूर नहीं है कि जब उत्तराखंड के ऊपर और बड़ी आपदा आने में समय न लगे।
सरकार से मेरा निवेदन है और युवाओं से भी मेरा निवेदन है कि आप अगर सरकार आपकी सहायता नहीं कर रही है तो हमें भी मिल करके कुछ न कुछ इस बारे में चिंतन करना होगा। हमारी सरकार में भी जब तक युवा आगे नहीं आएंगे, आप देखेंगे अधिकांशतः जो नेता हैं वह 40 से 45 साल से ऊपर हैं, जो कि आते हैं राजनीति से अपने लिए इस प्रकार की व्यवस्था कर देते हैं कि उनकी भावी कई पीढ़ियां खा सकती हैं। परंतु एक युवा, जिस युवा ने अपनी मेहनत 15 से 20 साल पढ़ाई में लगा दी है, वह रोजगार के लिए पचास हज़ार से और साठ सत्तर हज़ार की सैलरी प्राप्त करने के लिए दर बदर भटकता है। यहाँ तक कि ये तो पचास साठ हज़ार मैंने शायद ज़्यादा बोल दिया है, बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार की लोगों को जॉब नहीं मिल रही है। उदाहरणतः आप देख लीजिए अतिथि शिक्षकों की स्थिति। ये लोग प्रत्येक दिन दिहाड़ी के रूप में इनको सैलरी मिलती है, तनख्वाह मिलती है, परंतु जब तक उनका उपयोग किया जाना है उपयोग होता है। क्यों सरकार कोई स्थिर नीति नहीं बनाती है जिससे कि रोजगार में व्यवस्था बन सके? क्योंकि उत्तराखंड में गिनी चुनी ही सरकारी नौकरियां बाकी हैं, उससे अतिरिक्त तो कुछ है नहीं। न तो वहाँ पर तकनीकी विषय का कोई बहुत बड़ा काम होता है, सिर्फ हरिद्वार के बीएचएल में और उत्तराखंड के कुछ स्थानों पर इस प्रकार की व्यवस्थाएं हैं जहाँ पर कि युवाओं को रोजगार प्राप्त होते हैं। परंतु अन्य युवा क्या करेंगे? आखिर उत्तराखंड की जनता जाएगी कहाँ? इस विषय में जागेगा कौन? इस विषय में हमें चिंता करना करनी होगी, सरकार को जागना होगा और हमें उत्तराखंड राज्य को आगे बढ़ाना होगा। हमारा देश काफ़ी आगे बढ़ रहा है, परंतु आप आकलन करेंगे कि उत्तराखंड राज्य की क्या स्थिति है। किसी भी स्थिति में आप देख लीजिए, मैं तुलना नहीं करना चाहूँगा, परंतु उत्तरांचल उत्तराखंड राज्य को हिमाचल से तुलना करके देखिए। चाहे शिक्षा हो, चाहे स्वास्थ्य हो, चाहे पर्यटन हो, चाहे रोजगार हो, क्यों आखिर हमारे उत्तराखंड में वो व्यवस्थाएं हो नहीं सकती हैं जो हिमाचल राज्य में हैं? वहाँ की भौगोलिक स्थिति, वहाँ का पर्यावरण उत्तराखंड और हिमाचल का समान है। वहाँ पर लोगों के सेब के बगान हैं, वहाँ पर लोगों के जो सूखे फल होते हैं जिनको ड्राई फ्रूट्स कहते हैं, उनका उत्पादन किया जाता है कृषि के द्वारा। आखिर उत्तराखंड में क्यों नहीं हो सकता? क्यों सरकार जनता के बीच जा करके जागरूकता पैदा नहीं करती है? क्यों लोगों को नहीं जगाया जाता है? क्यों वह युवा दसवीं और बारहवीं कक्षा के बाद अपनी पढ़ाई छोड़ करके भाग जाता है? क्यों वह कृषि के क्षेत्र में कुछ इस प्रकार का आविष्कार नहीं करता है कि वह आगे बढ़ सके? आखिर हमारा युवा सिर्फ अपनी रोजगार की तलाश में शहरों में आता है, वो किसी न किसी क्षेत्र में चला जाता है और अपने गांव वापसी उसका लौटना फिर एक समय के लिए मुश्किल हो जाता है। जबकि उसके जब तक उसके दादा दादी, उसके माता पिता गांव में रहते हैं, वह बीच बीच में जाता है और एक समय ऐसा आ जाता है कि वह सिर्फ शहरी बन के रह जाता है। अगर हम जागेंगे नहीं तो हमारी जो बोलियां हैं, चाहे गढ़वाली हो, चाहे कुमाऊनी हो, चाहे जौनसारी हो, वह भी एक संकट की स्थिति में आ चुकी हैं। क्योंकि बच्चे।
सीख नहीं रहे हैं। बच्चा सीखेगा कब? जब उसके घर में व्यवहार होगा। शहरों की ये स्थिति है कि आज बच्चा पैदा बाद में होता है, माता पिता सोचते हैं कि वह हिंदी में और अंग्रेजी में बोलना शुरू करे। जब तक आप उस बच्चे को उसकी मातृभाषा से रूबरू नहीं कराएंगे, वह बच्चा कैसे सीखेगा? आखिर हमारी गढ़वाली बोली और कुमाऊनी बोली और जौनसारी बोली कितनी प्यारी सुमधुर बोलियां हैं ये, जिनको कि भाषा का रूप अब तक प्रदान किया जाना चाहिए था, परंतु ये तो स्वयं ही लड़खड़ाती नजर आ रही हैं। आखिर कौन जिम्मेदार है इसका? कहाँ जाएंगी ये सब चीज़ें? हमारी विरासतें धरी की धरी रह गई हैं। आए दिन आप समाचार पत्रों को खंगालेंगे तो सिर्फ पलायन की स्थिति नज़र आती है। गांव के गांव खाली हैं। गांव में हमारे जो बाहर के कार्य करने वाले लोग, नेपाली लोग या अन्य जो लोग कार्य के लिए आते हैं, सिर्फ वह मौजूद रह गए हैं। कहीं ऐसी स्थिति ना हो कि हम लोग सारे उत्तराखंड छोड़कर रोजगार की तलाश में बाहर चले जाएं और वहाँ पर कोई और लोग बस जाएं। आखिर फैसला सिर्फ सरकार को ही नहीं, हम युवाओं को और हमारे शक्ति, ताकत और उत्साह को लेना है कि हमें आखिर करना क्या है।